तो देखिए हम लोग करने वाले हैं अब MCQs कभी भी तयारी हम करें तो तयारी का सबसे important portion होता है जब हम लोग MCQs solve करते हैं तो इससे क्या होगा हमारा revision होगा ठीक है revision होगा और इसके अलावा कुछ ऐसे topics जो नए होते हैं जो की आपके theory में cover करना फ्रोड़ा difficult होता है उसको हम लोग MCQs के तुरू पढ़ते हैं तो ये भी आपका एक काफी important session होने जा रहा है और इसमें हम लोग करीबन साड़े 300 से जाधा साड़े 300 से भी जाधा questions यहाँ पे हम लोग solve करने जा रहे हैं और topics कौन से होंगे गुपता period से पहले तो एक MCQs हम लोग already एक session कर चुके थे हम लोग MCQs का तो अभी post गुपतास यानि गुपतास period के बाद के जो MCQs है वो यहाँ पे हम लोग cover करने जा रहे हैं ठीक है तो आईए बिना किसी देरी के start करते हैं आज का marathon MCQ का session तो पहला सवाल आपका हर्षा चरित के ऊपर है इन विस चाप्टर ओफ हर्षा चरित अभी पता है हर्षा चरित किसने लिखा था? बान बट्टन लिखा था तो ऐसा कौन से चाप्टर में लिखा है तो फिर यह तो इसका आठवा चाप्टर है उसमें लिखा है इसा हर्षा चरित्र contains description of religious sex living in which forest? तो भई हर्षा चरित्र में कौन से forest की बात कही गई है तो आपके विंध्याज में जो forest है वहाँ पे आपके religious sex रहते थे ऐसा हर्षा चरित्र के आठवे चाप्टर में mentioned है फिर बात करते है हर्षा वर्धन in which year did हर्षा वर्धन became the ruler of Thanesar तो यह बड़ा आसान है 606 AD अल्रीड हम लोग डिसकस कर चुक है अब इसका यह हमें याद होना चाहिए कि शशांग ने आपके हर्षवर्धन के जो भाई हैं राज्यवर्धन उनका उनको मार दिया था और उसके बाद हर्षवर्धन बनेते राजा और उनका सबसे पहला काम था कि शशांग की कबजे में उनकी जो बहन थी जिनका नाम राजश्री था उनको चुड़ाना तो पहला काम यही किया उन्होंने शशांग को अराया और अपनी बहन को उनके कैप्चर से चुड़ाया next who helped हर्षा find राजश्री in the windian forest अभी जब यह काम हो रहा था तब राजश्री चली गई थी आपकी जंगल में आत्मदा करने ठीक है तो राजश्री को स्विसाइड करने से बचाने के लिए जाना पड़ा था हर्षवरतन को और इसमें उसका help किया था दिवाकर मित्रा ने यहां से बचाने था हर्षा ने उनको बचाय था कन्योज जीतने के लिए यशो वर्मन को किसके साथ लड़ाई करनी पड़ी थी तो देखी कश्मीर के राजा होते एक ललिता जित्य मुक्ता पिता उनसे लड़ना पड़ा था कन्योज के लिए यशो वर्मन को फिर बात करते हैं from which source is the most of the information about यशो वर्मन derived यशो वर्मन के बारे में हमको कौन से किताब से पता चलता है यहां पे आपका गौधा वाहो नाम की एक किताब है जिसको किस ने लिखा था बात पती ने लिखा था ठीक है उससे हमें यह बात पता चलती है नेक्स बात करते हैं what is पर्मारत best known for तो पर्मारत कौन था पर्मारत ने चाइनीज टांसलेशन किया था बुद्धिस टेक्स्ट का ठीक है यह हो गया after the fall of which dynasty did the Gupta dynasty emerge in Magath गुपता डाइनस्टी से पहले Magath में कौन रूल कर रहा था हमें मालूम है कुशान रूल कर रहे थे कुशान राजाओं की डिक्लाइन के बाद जाके फिर गुपता इमर्ज होता है next आते हैं हम लोग Bauer Manuscripts तो कुछ एक Manuscripts पाये गये थे इनका नाम ता Bauer Manuscripts कहां से मिले थे तो यह Manuscripts किसको मिले थे तो यह आपका Hamilton Bauer को मिले थे तो इसलिए इनको Bauer Manuscripts बोला जाता है फिर वो गोबी डिजर्ट से लेके फिर वो इंडिया चले आया थे next बात करते हैं what title was given to Prabhakar वर्धन to signify his independent status भाई प्रभाकर वर्धन जब राजा बनते हैं तो अपना status दिखाने के लिए एक title लेते हैं वो कौन से title है यह भी हम लोग पढ़ चुके हैं next who was the chief wife of king Prabhakar वर्धन आफ थाने सार तो king Prabhakar वर्धन की wife का नाम क्या था यशोमती और king Prabhakar वर्धन की wife यशोमती आफ्टर देथ आफ्टर देथ आफ प्रिंग प्रभाकर वर्धन वो सती कर लेती हैं तो इसका जो second question इसका answer है how did queen यशोमती डाइट सती कर लिया था burned herself to death next which what is the name of Sanskrit political drama attributed to Vishak Datt and Vishak Dev तो भई Vishak Datt ने कौन-कौन से किताबे लिखी है क्या मूत्रा राक्षस लिखिये बिल्कुल क्या देवी चंदर गुपता लिखिये बिल्कुल शका आर्मी ने गुपता रूलर्स पर अटाइक कर दिया था उस समय राजा थे राम गुपता और कहा था कि आपकी जो रानी को उनको शका आर्मी को सपना पड़ेगा तो यह आपका जो यह चीज जो है रामा गुपता मान गया था बाद में स्टोरी यह है कि चंदर गुपता ने रामा गुपता को मारा उसके बाद एंटर्ड डिस्गाइट ऐस दे कुईन मतलब जो दुरूफ देवी का वेश बनाके यह एनिमी कैम में जाते हैं और फिर दुश्मन राधा को मार देते हैं यह कहानी थी ठीक है तो इसका इंस्क्रिप्शन हमें मालूम है एटा में है और कौन से गुपता रिलर बिलसाइट इंस्क्रिप्शन से एसोचेटेट है यह हम लोग पढ़ चुके हैं इसका एंसर है कुमार गुपत अब देगी एक फेमस बुक है अमरकोश ठीक है अमरकोश बुक का दूसरा नाम क्या है तो इसका नाम है लिंगानु साशन इसके अलावा आपका अमरकोश के उपर मोस्ट फेमस कोमेंटरी किसके दौरा लिखा गया है यह है शीर स्वामी बट्ट के दौरा लिखा गया है फिर आते हैं हम लोग विच पोट वस दो लारजेस सेंटर ओफ मैरी टाइम ट्रेड फोर इस्टर इंडिया दूरिं दौरिं गुपता पीरिएट के टाइम पे आपका जो ट्रेड का सबसे बड़ा सेंटर कौन हुआ करता था तो यह हमें बता है ताम्र लिप्ती ठीक है तो उनको कुमार अमात्यास सबसे हाइस ओफिसर हुआ करते थे फिर आते हैं फ्रम विच लैंगवेच इस देनेम गोल्ड दिनार डिराइव तो यह जो दिनार टर्म था यह आपका लैटिन शब्द से डिराइव किया हुआ है उस समय जो रोमन कोईंस हुआ करते थे उनको दिनार बोला जाता था the circulation of dinner coins for based on which coins ऑडिनार कुएं थे जिनार कोईंस हए तो नहीं थे रोमन कोईंस को पी करके मतलब उनहीं पर बेस जो कोईंस बनाये जाते तो यह एक इंपोर्टन चीज़ तो त्यान रखनी है फिर बात करते हैं विच डाइनस्टी इसुद लार्गिस नंबर ऑफ गोल्ड कोईंस होते थे तो गुपता पीरेड में सबसे द्यादा गोल्ड कोईंस आपके इशू होते हैं ठीक है तो यह तो दिनार जो शब्द है यह गुपता पीरेड में यूज़ हुआ है गुपता कोईंस जो गोल्ड कोईंस है उनको दिनार बोलते थे फिर आते हैं वो इंट्डूस्ट तो समुद्र गुपता ने कॉपर करंसी को इंट्डूस किया यानि कि चंद्रगुपता विक्रम आदित्ते के जो सिल्वर कॉइंस है उनको क्या बोला जाता था तो रूपक का बोला जाता था रूपक नेक्स बात करते हैं हम वो डिफिटेड मिहीर कुल इन दे सिक्थ सेंचुरी एडी तो यशो धर्मन ने मिहीर कुल को हराय था यह आपके किंग आफ मालवा थे ठीक है गुपता किंग भी समय थे तो उन्होंने भी हल्प किया था और यशो धर्मन ने हराय था मिहीर कुल को जो एक आपका हुना हुन रूलर करता था। तो कश्मीर में हम देखते हैं कि हुना करंसी काफी प्रेवलेंट थी अब देखो यहाँ पर एक फैक्ट है इसको ध्यान में रखीगा तो बेसिकली यगनवलकस्मृति के उपर कहीं लोगों ने कॉमेंटरी दी तो तीन लोगों का नाम इसमें काफी फेमस है एक तो है विज्यानेश्वर एक है अपरा दिट्यफर्स्ट या अपरका एक है आपका विश्वरूप ठीक है तो अब देखी है बात अगर करें विज्यानेश्वर का तो विज्यानेश्वर ने जो कमेंटरी लिखी और यगन्यवलकस्मृति उसका नामता Mitsakshara इसके अलावा आपका विश्वरूप ने जो commentary लिखी उसको बोला गया बाल क्रीडा ठीक है उसको बाल क्रीडा बोला गया है और ये जो आपके अपराःत्य वान है ये सिलहारा रूलर थे कहां के नौर्थ कुंकंड ब्रांच तो नौर्थ कॉंकर्ण के सिलाहारा रूलर थे, इन्होंने भी आपका यग्न वलकसुनृती का कमेंटरी लिखी, तो ये तीन लोगों के नाम आपको याद रखना है, इन्होंने कमेंटरी लिखी on यग्ने वलकसुनृती, तो इसके उपर क्वेश्चन हो जाए, तो नेम आप ये गलत हो गया ना, विश्वरूप ने तो बाल पीडा लिखी है, तो अभी ये ओप्शन आप देखेंगे, तो यहाँ पर देखेंगे, हमें पता एरण, गौलियर ये सब एमपी में है, अब्धूनागर तो ही नहीं यहाँ पर, वो तो आपका वहाँ चला गया गया, गु तो इसका एंसर तो C होगा, संचौली कॉपर प्लेट और एरण और गौलियर के जो इंस्क्रिप्शन है, उसमें बताया गया है कि जो कहीं ना कहीं हुण किंडम था, वो मद्यप्रदेश तक आ गया था, ठीक है, और गुजरात तक भी आ गया था, तो इसका एंसर होगया C, नेक्स बात करता हैं लोग, उदयगीरी केव किसने बिल्ड किये थे, उदयगीरी केव हैं आपके विदीशा के पास, तो यह आपका चंदरगुप्त विकरमादित्य ने इनको बिल्ड करवाया था, और बीस केव थे हैं और उन बीस केव में केवल एक केव, जैनिजम को डे प्रभावती गुप्ता, तो प्रभावती गुप्ता के इंफ्लेंस में वैशनविजम किसने अप्लाई कर अडॉप्त किया था, देखिए रूद्रसेन ने, क्योंकि इनके हजमें रूद्रसेन थे, यह जैचा कि हमें पता है, नेक्स बात करते हैं, विच हिस्टोरिकल अपने गले में एक शिवलिंग पहनता है, और कास्स सिस्टम को नहीं मानता है, वो है लिंगायत, ठीक है, नेक्स बात करते है, धर्मसूत्र, सबसे पुराना धर्मसूत्र किसको कंस्डर किया गया है, तो गौतम धर्मसूत्र is considered the oldest धर्मसूत्र, विच यूनिट्स आर यू अपका नल, कुलवाप, द्रव्य और पटाका, ये सारे जो है, ये, these are the terms for land measurement, नेक्स बात करते है, वो गेव गुपता एज गोल्डन एज, गुपता एज को गोल्डन एज पहली बाद किस ने कहा, के मुंशी ने कहा, अंडर दक्षिंड पत, what was the southern boundary described in the ancient literature, तो दक्षिंड का southern boundary कौन था, ये देखिए, आप मारा इंडिया है, तो ये आपका इंडिया है, तो इंडिया में यहाँ पे देखें, दर्मदा नदी बहती है, दर्मदा नदी के नीचे दक्षिंड पत, और उपर उत्तर पत, दक्षिंड पत की southern boundary जो है, ये आपका मैसोर है, उस समय इसक की चंद्र गुप्ता 2 की बेटी थी, उन से रिलेटेड है, विच फॉलिंग वे नेम्स फुडिटरी जो गुप्ता रूलर, हमें पता है कि कुशानाज थे, कुशानाज के फुडिटरी जो गुप्ता रूलर के फुडिटरी कौन थे, आपके परीवरजक, वर्मन और उच् अश्वमेद यग्या और वाजपे यग, कौन ऐसे वकाटा का रूलर थे जिन्होंने अश्वमेद यग्या था और खुदको एंपरर बुलाया था, ठीक है, सम्राठ बुलाते थे, वो है आपका प्रवारसेन वाण, नेक्स्ट, वो वस दे रियल फाउंडर ऑफ चोला curl in the battle of beelur में हार गया थे, भेलूर में थे बेलूर में उन्होंने बेसिकलि मदूर पएटा किया था, पाथिया रूलरास पइठा किया था, जिन्से वो हार गय थे, तो battle of beelur में हार रहे है परंतका वन, क्रोला इस्टरी थे उने बॉन ह्वांड़न हिस्ट्री वाम्हिच् तो तांजोर की जो विक्ट्री है कौन से इंस्क्रिप्शन में लिखा है तो इसका एंसर है थिरू नेडून गलम इंस्क्रिप्शन में ये बाते लिखी गई है विच छोला रूलर कंडक्टे लैंड सर्वेज करने वाला आपका काम है? ये आपका गाल राजंदर वन कि टाइम में सबसे जादा जो information प्रोवाइट करने वाला कौन सा inscription है तो यहाँ पे देखिए आपका ये है थिरू वेंडी पूरम inscription आपका answer C हो जाएगा हाला कि information के लिए आपको ये भी बता सकता है कि थिरू वलंगडू और करंदरई दान पातर inscription भी राजेंदरवान के बारे में ही बताता है सबसे important पूछे तो आप ये बताइए तिरू वेंडी पूरम inscription अच्छा इसके अलावाद चोला रूलर को पैसा कहां से रेविन्यू कहां से आता था source of revenue था आपका mostly land tax, land के ओपर tax लेते थे फिर with चोला रूलर abolished octroy and coastal taxes तो abolish करने के लिए उनको title मिला सुगम थवीर्थ चोलन ये आपके है कोला टूंगा 1 तो ये वारियम है मैं मालूम है ये आपका वारियम होगया answer next in चोला administration what does पति कावल refer to ये आपका village watchman fee ये सब पढ़ चुके है हम लोग what was the executive committee of the UR a type of village assembly called executive committee को क्या बोलते है था हम लोग UR के ये है आपका अलुन गानम यहाँ पर ये आपका question में confused नहीं होना ये वाले question में कहरा executive committee of the UR UR मतलब village ग्राम सबा तो जो main executive committee होती है वो आपका होता है क्या अनुल गानम अलुन गानम होता है लेकिन अगर हम बात करते हैं यहाँ पर ये कहना executive committee that supervised businesses of village तो इसका हमने mark किया था वारियम तो बेसिकली पूरा जो आपका village होता है ग्राम सबा होता है उसका जो main executive committee को तो अलुन गानम ही बोलता है लेकिन इसके अगर मान लोग कुछ ऐसे special committees बनाया जाता है ना एक special purpose के लिए उसको हम लोग बारियम बोलता है तो इसको आप ध्यान रखिए question किस तरीके से frame किया उसके साब से इसको answer करना है फिर देखिए बात करते हैं हम लोग आगे विच चोला ruler is known for removing Govindraaj idol from the Chidambaram Natraj temple बई Chidambaram Natraj temple में के आपके प्रांगण में Govindraaj का भी idol था जो की इन्होंने C में पिकवा दिया था किसने? Polatunga second ने next बात करते हैं हम लोग राज़ुय यग्य राज़ुय यग्य आपका एक वेदिक religion में एक जग्य होता है ritual होता है जिसका मतलब होता है the ceremony marking the consecration of the king राजा का राज़ भी जब करते हैं तो उसको राज़ुय यग्य रिच्वल बोलते हैं तो battle of Gaugamela कब हुआ था? किसके बीच में हुआ था? तो 331 BC में आपके army of Macedonia और Persian army की बीच में लड़ाई हुईती है आपका battle of Gaugamela ठीक है? next बाद करते हैं हम लोग who ruled the सुगंदा उत्पल डाइनस्टी? तो यहाँ से नाम से पता चल गया आपको इसका answer as an independent ruler after the murder of Gopalvarman Gopalvarman के murder के बाद सुगंदा उत्पल डाइनस्टी का independent ruler कौन बन जाता है? तो वो सुगंदा बन जाती है next मनता who was the founder of Sena dynasty? Sena dynasty में पता है Pal dynasty के काता मोने के बाद Bengal में आपकी Sena dynasty आती है Sena dynasty जो है उनका founder है वो है Samant Sen which of the following were the chief rulers of Sena dynasty तो इसमें आप देखे बलाल सेन और लक्षमेंट सेन important rulers थे लेकिन founder थे सामल से आगे बढ़ेंगे which religion did the Sena dynasty rule which region? तो ये तो पता है Bengal what are krishi parashar and krishi supti related to? तो krishi लिखा है तो agriculture होगा answer next बाद करते है what are smriti in Indian history? smriti क्या है? religious scriptures in which language is the yagna valka smriti written? तो ये आपका gupta period हो गया which dynasty did Lalitha Ditya? अब हमने Lalitha Ditya मुक्ता पिदा के बारे में बात की तो ये रूलर कॉंसर डाइनस्टी के थे तो answer है करकोटा डाइनस्टी next who credited Lalitha Ditya with the victory over the Arabs? तो अरप्स के उपर Lalitha Ditya ने जीत हासिल करी थी किस ने बताया? कलहन ने बताया कलहन आपके एक ऑथर थे जिन्होंने कश्मीर की history लिखी थी who did Lalitha Ditya defeat in करनाटका according to कलहन? कलहन ने किसको हराया था करनाटका में? तो भई रट्टा नाम के एक राजा को हराया था ललिता Ditya ने करनाटका में वो वोस्त वाइफ ऑफ अनन्त अब देखो कश्मीर की बाती हो रही है यहाँ पे कश्मीर के ही रूलर थे Lalitha Ditya मुक्ता पिदा करकोटा डाइनस्टी एक और आपका डाइनस्टी बड़ा फेमस था जिसका नाम था लोहारा डाइनस्टी लोहारा डाइनस्टी के राजा का नाम था Anant अनन्त की वाइफ का नाम किया था सूर्या मति अनन्त और सूर्या मति ने मिलके कुछ काम किया थे What did Anant do under the influence of his wife सूर्या मति क्या काम किया थे Building many temples कहीं सारे मंदिर मनाये थे और charity work किया था Next During whose reign शमेंद्र actively involved in composing work तो शमेंद्र जो थे ये भी एक poet थे, author थे, किसके time पे आपके राजा अनंत के time पे ही एक author थे शमेंद्र तो मैं पता है कश्मीर अब देखे शमेंद्र के बारे में काफी बाते डिसकस करनी है काफी सारे Sanskrit जो work है शमेंद्र के बहुत famous है बहुत सारे किताबें उन्हें लिखी है उनके बारे में जानेंगे What were the years of King Anant तो King Anant जो आपका concert dynasty से बिलॉंग करते थे लोहरा dynasty से बिलॉंग करते थे उनका rule कब से कब तक था तो आपका 1028 AD से लेके 1063 AD तक ये rule किये ठीक है आगे बढ़ते हैं अब शमेंद्र के बारे में कुछ बात जान लेते हैं तो शमेंद्र जो है वो 11th century में आपके एक संस्कृत polymath, poet, satirist, philosopher, historian, dramatist, translator art critic, critic from क्रश्मीर in India तो इन्होंने कुछ एब्रीजमेंट्स किये मतलब बड़ी किताब को छोटे में कनवर्ट कर देना उसको बोलते हैं एब्रीजमेंट्स तो इन्होंने लिखा रामायन मंजरी जिन्होंने संस्कृत में जो रामायन लिखी गई है उसको एब्रीज किया इसके बाद भरत मंजरी महाबारत को छोटे में लिखा इसके अलावा ब्रियत कता मंजरी इन्होंने ब्रियत कता को भी छोटे में लिखा तो ब्रियत कता मंजरी भी इन्होंने लिखा है शमेंद्र ने याद रखीगा इसके अलावा कई सारे पोएम लिखे हैं परिशार होने के दिरूरत नहीं है, उसके बाद सटायर्स, सटायर्स जो है, यह है आपका काल विलास, उसके बाद समय मत्रिका, उसके बाद नर मा मला, उसके बाद देशोब देश, उसके बाद डिवोशनल वर्क, रिलिजियस जो आपके वर्क्स थे हैं, उसमें आपका आता है मतलब यह दो किताब भी लिखी है इसके अड़ावा डावा डाइडक्टिक वर्क जैसे मॉरल साइंस और इन सब की किताबें हैं जिसमें आता है नीति कलपतरु उसके बाद दर्प दलन उसके बाद चतुर वग्र सम्ग्रह उसके बाद चतुराचार रिया उसके तो यह सारे इतने सारे इन्होंने लिटररी मार्वल्स लिखें हैं यह हमारे शमेंद्र किसके टाम पे थे आपके किनि अनन्त जो कौनसर डाइन से बिलॉग करते थे लोहरा कहां कि कश्मीर, वाइफ का नाव था सूर्यमति ये सब बाते हमको पता होनी चाहिए आगे बढ़ों लोग काकाटिया डाइस्टी आपकी यहां पर देखें आंधरप्रदेश में काकाटिया डाइस्टी है काकाटिया डाइस्टी 2 टी 14th century के में में रूल करती थी Capitol किया थी Kakatiyya dynasty की वारंगल थी अब Kakatiyya consider themselves descendants of which historical figure तो Kakatiyyas कहते थे हम लोग जो चोला कारी काला है तो अरली चोला हैं तो उनके descendants हैं को उनके डिसंडेटेंट्स हैं तो कि इनके famous राजाओं की बात करें तो यह है गणपती तो Kakatiyya ruler थे गणपती उनके बाद किसने रूल किया था काकाटिया एंपायर पे, sorry काकाटिया डाइस्टी में किस कौन डूलर बना था, वो था रूद रम्मा देवी, तो गंडपती के बाद आपका रूद रम्मा देवी रूलर बनती है काकाटिया डाइस्टी के, उसके बाद देखिए काकाटिया यहां पर चलो आपका एंसर मिली गए आपको यह क्या हो गया इसको बोलेंगे कौन गोडा मंडला कौन गोडा मंडला फिर बात करते हैं तो प्रेजंट डे डिस्ट्रिक्स वेर पार्ट आफ शैलोद्भव डाइनस्टी में कौन कौन से डिस्ट्रिक्स अभी कौन कौन से हैं देख लेंगे तो यह था आपका गंजम डिस्ट्रिक्ट और फोडिसा उसके बाद खौरदा और पुरी यह तीन एरिय आपका शैलोद्भव डाइनस्टी अब हम लोग कुछ नालंदा के बारे में बात करता है तो नालंदा की बारे में सबसे पहली बार जो इंफॉर्मिशन दिया गया था अठारा सो बारा में दिया गया था किसके दौरा यह है आपका बाइ हैमिल्टन उसके बाद देखिए पता तो चल गया 1812 में फिर आपका Alexander Cunningham ने exploration work चालू किया नालंदा महावियार में कौन किस डेट को तो आपका 1862 में चालू किया है ठीक है अब exploration भी चालू हो गया नालंदा का अब बात करते हैं नालंदा में exploration जैसे कि आपने देखा 1862 में हुआ था तो 1878 में 1878 में चैतिया नंबर 12 ढूंडा गया आपका नालंदा में तो यह जो आर्टिकल है किसने पप्लिश किया था तो यह आपका Bradley नाम के गविक्ती थे जिन्होंने यह आर्टिकल पप्लिश किया था about the excavation of चैतिया नंबर 12 उसके बाद archaeological survey बनता है और archaeological survey आपका ले लेता है take over कर लेता है excavation of नालंदा तो यह archaeological survey of India के अंडरगत कब आ जाता है 1915 में फिर आपके archaeological survey of India ने में कौन था जिसने direction दिया था restoration work of नालंदा तो उस समय आपके यहाँ पे Sir John Marshall थे जिन्हों ने आपका restoration work start किया था नालंदा में under archaeological survey of India who was the director of the archaeological department during the restoration work of नालंदा थीक है तो आपका archaeological survey of India के अंतरगत आपका Sir John Marshall ने आपका restoration कर आया था और जब archaeological department था उसके उसमें आपका spooner के अंदर यह आपका restoration work करवाया गया था तो archaeological department में spooner और जब archaeological survey of India बनता है तब John Marshall ने आपका restoration work करवाया था नालंदा में आगे बढ़ेंगे हम लोग बात करेंगे who was the author of Sanskrit poetry सेतु बंद किसमे लिखा था तो आपका सेतु बंद लिखा था प्रवार सेन सेकेंड थीक है फिर देखी who is the subject matter described as described in सेतु बंद सेतु बंद का subject matter क्या था तो ये आपका राम जी का लंका के उपर जो जीत मिली है इसी के उपर ये आपका सेतु बंद लिखा गया था next बात करते हैं where is the first mention of the word हिंदूस्तान हिंदूस्तान वर्ड सबसे पहले आपका ससनियन एंपायर था ससनियन एंपायर के inscription में हिंदूस्तान वर्ड mentioned है what are the famous compositions of वागभट वागभट्टे ने क्या क्या लिखा है तो basically medicine के उपर अस्टांग संग्रह और अस्टांग रिदय वागभट्टे के दौरा लिखा गया है फिर where do ancient sources suggest वागभट्टा was born तो कहां पर इनका जन्म हुआ है वागभट्टा का तो ये सिंध में जन्म हुआ है और इनका religion क्या था वागभट्ट का तो इनका religion था आपका बुद्धिजम फॉलो करते था है वागभट्टा फिर बात करते हैं who identified the five stages of the time period and culture in the development of Ramayan तो Ramayan का development five stage में हुआ ठीक है ये किसके दोरा बताया गया ये आपका J.L. Brocklinton के दोरा बताया गया कौन से year में बताया गया तो ये 1984 में बताया गया by J.L. Brocklinton फिर बात करते हैं what aspects did J.L. Brocklinton study to identify the stages in the development of Ramayan तो कैसे पता चला इनको तो ये basically ये आपका language style और theme के को देखकर इनकोंने पता लगया five stages of development of Ramayan फिर राजतरंगिनी राजतरंगिनी किस ने लिखा तो कश्मीर के ऊपर ये किताबे लिखी गई है कलहना के दोरा ठीक है और कलहना का writing style क्या था माभारत style उनका writing style था फिर ये कौन से year में लिखी गए थी राजतरंगिनी तो 1148 तो 1158 AD के बीच में लिखा गया what does the Rajatrंगिनी describe तो ये the history of the Hindu dynastries of Kashmir Kashmir के जो Hindu dynastries है उनके description के बारे में राजतरंगिनी में mention है कि कह in which of the following circumstances did Narad and Parashar allow a wife to remarry तो by death of the husband है, husband missing है, husband सन्यासी बन गया है या all of the work तो answer हो है d all of the work तो ये तीन तरीके हैं जिसमें आपका wife remarry कर सकती है इसके अलावा एक और है अगर husband becomes important तो ये आपके reasons है जब आपका wife remarry कर सकती है फिर बात करते हैं who considered widows to be the owners of their entire property तो widows को entire property का owner किसने बोला इसका answer होगा यगन वलक्या और ब्रियस्पती के दौरा ये बताया गया और who were against widows being the owners of the entire property इसके against में कौन थे तो मनू और कात्यायन इसके against में थे चलिए अब तोड़ा temple architecture के बारे में बात कर लिया जाए temple architecture के बारे में अगर बात करें तो इसके अलग-अलग जो components हैं उनके बारे में पता होना चाहिए जैसे कि मंदिर का जो base platform है उसको बोलता है अधिश्टान यह जो आपका base platform दिख रहा है इसको बोलता है अधिश्टान अब इस base platform के उपर जो आपका plane platform है इसको बोलता है जगती अधिश्टान और जगती अब आते हैं में मंदिर पे में मंदिर पे यह वाला जो रीजन है आपके बिल्कुल सेंटर में अचले उपर चालो करते हैं यह देखे यह जो आपका ऊपर यह आप देख पार ना टावर जैसा और यह आपका में रूम होता है में रूम होता है जहां पे में रूम जहां पे आपका जो डीटी है जो बगवान की प्रतिमा जो है जहां कहां रखी जाती है मूर्ती जहां पर रखी जाती है वो होता है आपका गर्ब ग्रिया तीक है गर्ब ग्रिया के आसपास आपका होता है पक्षणापत यह देखिए यह आपका जैसे मेन रूम है ऐसके आसपास जो घैसे जो टावर जैसा हम लोग लगाते हैं मंदिर के उपर इससे कहते हैं हम लोग शिखर और शिखर के ऊपर यह होता है आपका अम्लक अम्लक होता है और इसके ऊपर रखायाता है कलश तो यह आपका सबसे ने तॉप में आ demons soccer कलश है उसके नीचे जो सर्कुलर आप देख रहे हैं एक सर्कुलर स्क्चर होता है उसके ऊपर रखा होता है कलश तो यह होता है कलश इसके नीचे जो सर्कुलर स्क्चर आप देख रहे हैं इसको हम लोग बोलते हैं अमलक हो गया कलश हो गया और यह पूरा टावर है इसको ब प्रहुत के सामने कुछ और रूम है कि इनको बोला जाता है आपका इनkol मैं बीजिकल स्राटिंग मैं औरध मन्डप के बाद और बड़ा एक सेंट्र में आहरे पहों और मंडब को connect करने वाला यह जो छोटा सा रीजेन होता है इसको बोलते हैं हम लोग अंतराल थीक है इसके अलाबा आपका होता है अरूशिंग्रा उरूशिंग्रा मतलब यह तो में आपका शिखर है यह तो आपके छोटे शिखर और बने हुए ना इसको लोग बोल सकते हैं अरूशिंग्रा ठीक है तो यह सारी बाते हैं हम लोग नहीं यहा पर देख ली इसके ऊपर कुछ सवाल करेंगे तो और समझ में बेटर समझ में है वाट इस टॉप्मोस पार्ट पार्ट हम पता है क्या इस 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 कॉल्ड आज कलश के नीचे क्या लोकेट होता है तो यह अ तो इस प्लेस्टय पीजकिस ओड़े तो यह परणों यह फिले के नियुख थे यह आपका भूख है जिसका नाम है कुटनी माता कुटनी माता किसके जवाल लिखा गया था दामोधर गूप्त कौन है दामधर गूप्त रहते थे आपके विन्हा दित्ते जयापिदा के कोड तो जैसे कि आपका करकोटा डाइनस्टी के हमने रूलर के बार में पढ़ा था ना ललिदा दित्य मुक्ता पिदा तो उसी डाइनस्टी में आपका विनेया दित्य जय पिदा थे जिसके कोट में दामदर गुपता थे और उन्हें एक किताब लिखी कुटनी माता कुटनी माता में क्या में में इन्चेंड है तो यह बेसिकली काम शास्तर के ऊपर एक किताब है तीक है आपका कुटनी माता आगे बढ़ेंगे उसके बाद बात करते हैं फाहियान तो फाहियान का ओरिजिनल चाइनीज नेम क्या था वो था कंग यह पैदा कहां पे हुए थे तो यह पैदा हुए थे आपका वुयांग में फाहियान फिर फॉम विच सिटी दिट फाहियान स्टाट इस जर्नी टू इंडिया तो इन्होंने इंडिया से जर्नी जो चालू की थी आपका चैंगान नाम की जग़ से चालू किया था और इंडिया में वो आ गयते थे 399 AD मे और कितने साल रहे, कितने साल तक फाहियान इंडिया में रहे, जवा सवाब है, 14 साल, 14 साल तक रहे थे, और इसके लावा, 14 साल से रहने के बाद, ये घर वापस जाते हैं, किस रूट से, तो आपका जो श्री लंका होते हुए, जावा के साइट से, जो सी है, वहां से अब जा नाब का नाम है Phokyoki, ठीक है, वेर डिटफा गिया लण संस्कृत, तो यह जो 14 साल इंडिया में रहे थे, इसमें इन्होंने संस्कृत कहां से सीखी, तो वही पाटली पुत्रा में सीखा इन्होंने, नेक्स्ट बात करते हैं हम लोग, वही डे मेंचन ओफ्शूद्राकाज शुद्रकास क बारे में किसने पहली बार मίνचन किया था? तो पाणीनी के गणपथा एक बुक है, उसमें मेंचन था शुद्रको के बारे में अब जो यवन हिस्टोरियन्स, यानि कि जो ग्रीख हिस्टोरियन्स हैं, उन्होंने शूद्रकों को किस नाम से बुलाया है, तो शूद्रकों को बुलाया है उन्होंने Oversquoy, अब ये शूद्रक जो थे कहां रहते थे, तो ये सवाल है, Where did the शूद्रक्स लइव during the time of Alexander, इलक्सेंडर आते समय, जब अलक्सेंडर ने फाटे हमला किया था, जी गुरूब लें और आफंट्र शूद्रग के बारे निमनी इम्प्रूर्ट को kang Ark Fast आफिक ग्रोंगेशेया शूदरख के बारे में वेसे विक्षोद्र गुल करने लंगती हैं των क्योंकि उनका काफी history के ऊपर काफी पकड थी, expertise थी, okay? Herodotus Herodotus का एक बड़े historian है, okay? History के बारे में काफी किताब ही लिखी है, Herodotus Herodotus of Aerobea बोला जाता है, Al-Masoodi को, during whose reign did Al-Masoodi come to India? Al-Masoodi, India में, किसके time पर आये? तो Al-Masoodi इंडिया में आते हैं, महीपाल के time, अब आप कहेंगे, महीपाल कौन है, कौन से dynasty से बिलॉंग करते हैं, तो अगला सवाल चाहिद वही होगा तो प्रतिहारा किंग महीपाल वान, तो प्रतिहारा किंग थे, महीपाल वान, Al-Masoodi ने उनको कौन से नाम से जाना है, अच्छा, इसके book के बारे में बता दिया गया है, Al-Masoodi ने किताब लिखी थी, मुरुजूल दाव, इस किताब में, Al-Masoodi के, महीपाल जो राजा है प्रतिहारा किंग, उनको क्या बुलाया गया है, तो बुलाया गया है, Al-Jang, ठीक है, प्रतिहारा हो गया, इसके अलावा, Baur किसको बुलाया है, मतलब इस किताब में, Baur, Baur किसको बुलाया गया है, तो मिहीर भोज को बुलाया गया है, Baur, और आपके महीपालवान को बुल चलिए ये भी पता है हम लोगों को next अगर North से South अरेंज करा जाये चार प्लेसेस है currently करनाटगा में चार प्लेसेस हैं मान्या खेत आयहोल द्वार समुद्र और श्रवन भेल गोल इनको north से south में अगर arrange किया जाए तो कैसे arrange करेंगे, सबसे north में कौन सा होगा, सबसे north में होगा मान्यकेत, फिर होगा आयपोल, फिर होगा द्वार समुद्र, और सबसे south में आपका स्रवन्ट भेलगोल होगा करनाटक में, आगे बढ़ते हैं हम लोग रनकपूर जैन टेंपल तो रनकपूर जैन टेंपल आपको पता होना चाहिए राजस्थान में है और यह वाइट इस फेमस, क्यों वाट इस नोन फोर, वाट इस रनकपूर टेंपल नोन फोर, फोर इंटीक्रेट मारबल आर्किटेक्चर के लिए जाने जाता है यह, ठीक है, विच वॉलिंग इस नहीं है बुद्धिस टेंपल नहीं है, जैन टेंपल है, इस वान फे ओल्डेस जैन टेंपल इंडिया, ठीक है, वू फाउंड़ेट पूरम किसके दोरा फांड किया गया था, तो दीक है, पल्लवा किंग नर्समा वर्मन जो है, इन्होंने मामला पूरम सिटी का टैल अफ वाटापी कुंडा, वाटापी कुंडा, जो टैल नर्समा वर्मन गात था, किसको हराकी मिला, तो ऑबिसली वाटापी कहां पर है, भाई बादामी का दूसरा नामी वाटापी है, तो चलो किया आज आप बादामी है, इस बात करते हैं, वू इस एंट्रिबूटे ग्रामर और फिलोसोफी के उपर लिखते थे भरत्रियरी और इनके किताब का नाम था शब्दवता Next question हमारा है कि एक पाली text है जिसका नाम है विशुद्धी मग किस ने लिखा है विशुद्धी मग का लिखा है आपका बुद्ध गोश ने अच्छा तो विशुद्धी मग है एक बुद्धिस टेक्स है तो कौन से बुद्धिस ट्रेडिशन को फॉलो करता है ये बुक तो यह है आपका ठेरावाद आपके बुद्धिस्म को फॉलो करता है विशुद्धी मग रिटन बाई बुद्ध गोश विशुद्धी मग का मतल नेक्स्ट बात करेंगे राजशेकर किसके टाइम पर रहते थे तो यह आपके महिंद्रपाल और महिपाल जो आपके रूलर थे इनके टाइम में रहते थे राजशेकर राजशेकर is known for Sanskrit poetry or drama ठीक है फिर बात करते हैं हम लोग तो which dynasty did महिंद्रपाल और महिपाल बिलॉंग तो प्रतिहारार रूलर से ठीक है गुर्जर प्रतिहार रूलर महिंद्रपाल और महिपाल फिर बात करते हैं what is the significance what is the significance of our findings in relation to iron in India तो अहर नाम की एक जगह है वहाँ पे आपका सबसे पुराना iron मिला है इसके अलावा जो भी iron मिला है कार्बन 14 डेटिंग से उसमें जो सबसे पुराना iron जो है कौन से date को मिलता है तो यह आपको मिलता है 1000 BC के आसपास का सबसे पुराना iron आपको देखने को मिलेगा ठीक है नेक्स बात करते हैं हम लोग राज्य वर्धन what happened after the death of राज्य वर्धन तो भानु गुप्त ने हर्ष वर्धन को invite किया to assume the throne who was हर्ष वर्धन brother? जैसे कि हम जानते है राज्य वर्धन was हर्ष वर्धन's brother who invited हर्ष वर्धन to assume the throne after his brother's death? तो हर्ष वर्धन को आपका throne assume करने को किस ने बोला था? जब राज्य वर्धन का death होआ था तो यह नाम है आपका बानु गुप्त विच Chinese traveler recorded information about हर्ष वर्धन's kingdom from Magath तो यह आपका Zhuang Zhang या Yuan Chang यह आपका Huynh Sang का यह अलग दूसरा नाम है Huynh Sang जो है इनका दूसरा नाम आपका Zhuang Zhang है पता होना चाहिए आपको नेक्स बात करते हैं हम लोग who assumed the title of Param Saugath यह भी हम पढ़ चुबे हैं यह आपका है राज्य वर्धन तो हर्ष वर्धन के बारे में किस किताब से पालूम चलता है तो आपका राज्य तरंगीनी कलहन का जो यह बुक है इससे पता चलता है फिर्धन लख्षमन टेम्पल इन खजुराह मद्यपरदेश विल्ड खजुराह मंदिरेक में लक्षमन मंदिर अक में यह बनाया गया लक्षमन मंदिर में रखे हूए जो भगवान कौन है तो वह है लॉड विश्मे। तो गहदवाला डीनस्टी , तो वटर के ऊपर भी टेक लगाया था हूंँने which dynasty imposed a water tax among other taxes तो आपका गहद वाला where was inscription mentioned the water tax found तो ये आपका गहद वाला के territories में water tax आपको मिलाता तो रिपीट ही हो गया ये सारे questions what ruler, what title have the rulers of Iqchavaku dynasty been given in the Puranas तो Iqchavaku dynastries को कौन सा title मिलाता in the Puranas तो इनको कहा जाता था श्री पारवतिया, श्री परवतिया श्री परवतिया बोला जाता था किसको इचavaku dynasty के rulers को during which ancient Indian dynasty did the officer agronomai oversee agronomai आपका road construction को ध्यान रखते थे तो कौन से dynasty के दोरान इन officer को nuke किया गया था तो ये आपके हैं maurya rulers के time पर ऐसा हुआ था नेक्स हम लोग बात करते हैं according to Puranas which dynasty where the rulers referred to as च्री परवतिया तो ये इच्चavaku हो गए तो basically चोला इंस्क्रिप्शन में क्या mentioned होता था चोला इंस्क्रिप्शन अपने जितने भी लडाईयां हैं जितने भी उनकी historical victories है उनको in the form of inscription मंदिरों के दिवार पे लगा दिया करते थे तो इसी कर बेस्ट आगे के questions है तो क्या करते थे वो inscription बना देते on temple walls ठीक है वेर डिट चोला रूलर्स टिपिकली है इंस्क्रिप्शन रेकॉर्डेट कहां पे तेंपल्स पे बहिए कोई भी माने चोला चोला रूलर्स ने एक लडाई जीती बैटल जीता या भी वर जीता और तो इसके historical जो details है सपोस करते हैं एक मंदिर है आपका एक मंदिर है इस मंदिर के जो walls हैं इसके उपर इन्होंने इंस्क्राइब कर भी है आगे बढ़ेंगे हम लोग विच एंशेंट इंडियन एपिक इस रेफर्ट तो एज तो बाई दे निकनेम शतर सहस्री तो महाभारत को बुला जाता है शतर सहस्री क्यों वाट ड़स शतर सहस्री समिता सिंगनिफाई तो शतर सहस्री समिता मतलब महाभारत मतलब क्या होता है इसका इसका मतलब होता है collection of hundred thousand verses एक लाख verses का collection है नेक्स बात करेंगे हम लोग विच हिस्टोरिकल फिगर्स मेंचेंड संटेंबल ऑफ मुल्तान आपके मुल्तान में एक संटेंपल है हमें पता कैसे चलता है हमें 25050 राख आपके हिस्टोरिकल फिगर्स तो हुईन सैंग, अलमसूदी और अलबरुनि ने आपका संटेंपल अफ मुलतान के बारे में में बताया हुआ है अपने राइटिंग्स में हुईन सैंग कौन था तो हुईन सैंग हम लोग जानते हैं चाइनीज टैवरल था और एक बुद्दिश मौंक था अलमसूदी कौन था अगला सवाल यहां पर है कि अलबरूनी कौन है इसका जवाब ओविसली है इस वर कौन से रिलीदियन से एसोशियेटेड है तो यह जैनीजम से एसोशियेटेड है कामपिल मेला इसका जवाब है सत्वाहना इसलिए अगला कौन से पीरिएड में प्राकृत एक ओफिशल लेंगवेज हुआ करता था उसका जवाब है सत्वाहना इसलिए अगला कौन भी बड़ा असान है वह वह द नर्चरर्रस अप्राकृत लैंगवेज यह भी आपका सत्वाहना किंग्स फिर बात करते हैं वेर इस दब भीतर गाउट लोकेटेड तो भीतर गाउट टेंपल जो लोकेटेड है इस न कानपूर उत्तर प्रदेश अब यह भीतर गाउट टेंपल का कब इसका कंस्रक्शन हुआ था तो इसका कंस्रक्शन हुआ था आपका 5th and 6th century AD यहाँ पर what is significant about गितरगाउट टेंपल in terms of its construction material तो क्या significance है गितरगाउट टेंपल का तो यह basically these are the oldest brick temples ब्रिक से बना हुआ आपका मंदिर है यह ठीक है next बात करते हैं ओकर पॉटरी ओरिजिनेट कहां से घुद होती है थीकि ओकर पॉटरी कहां से ओरिजिनेट होती है इसका जवाब है हस्तिनापुर से ओरिजिनेट होती है ओकर पॉटरी during which period did the people of maharashtra bury their dead under the floor of their houses तो actually यह अपने houses के floor के नीचे जो dead को बरी करने की प्रता maharashtra में कौन से एज में थी तो that is calcolithic age इसका जवाब है फिर हम लोग आगे बात करते हैं in which direction did the people of maharashtra bury their dead in the calcolithic period तो यह अपने house के नीचे dead को बरी किया करते थे कौन से direction में वहाँ से मिलता है why is the Indus Valley civilization considered non-Aryan non-Aryan इसलिए है क्योंकि यह urban civilization from which period is the practice of idol worship believed to have originated that is pre-Aryan period इसके बात करते है what notable urban feature was present in the cities of Indus Valley civilization कौन से से urban feature थे तो well maintained system of drains which goddess was worshipped in the Indus civilization कौन सी देवी की पूजा कोती थी तो यह थी मात्र देवी उसके बाद what was the state of trade and commerce in the Indus civilization काफी advanced trade हुआ करता था where is the late Harappan site of Daadheri located Daadheri site of Harappan late Harappan site कहां से मिलता है हमको तो यह आपका Punjab से मिलता है which rivers where the Indus Valley civilization situated on तो Indus Valley civilization आपके Indus, चनाब और जेलम नदी पे situated थी from which site was the figure of DT with horns engraved on a clay plate discovered यह काली बंगन नेक्स बात करते हैं who was the ruler of KK during Upanishad period जवाब है इसका अश्वपती who was considered priest among the Vedic Gods तो ब्रियस्पती थे हमारे गुरू ठीक है देव गुरू ब्रियस्पती अबने सुना होगा next what was Nishka in the Rig Vedic period एक ornament था तो गले पे पहना जाता था what did gold ornaments signify in ancient period तो gold ornaments बोला जाता था Nishka next which inscription provides information about the arrivals of Aryans from Iran to India तो Aryans जो इरान से इंडिया में आये थे ऐसा कौन से inscription में लिका है तो यह है बोगासखाई inscription who wrote about the origin of Aryans in his book the origin of Aryans के बारे में कौन से किसकी किताब में लिका गया है तो यह है बाल गंगादर तिलग फिर बात करता है in which text is पुरुषमेद्ध यग्या मेंशन तो यह है शत्पता ब्राह्मन during which period was Anga and Magad considered pillars of Aryan culture that is late Vedic period what did people live in during the Rig Vedic period कहां रहते थे sorry क्या believe करते थे what did people believe in during the Rig Vedic period तो sacrifice और rituals में believe क्या करते थे 800-600 BC का जो time period है इसको कौन सा एरा बोलते है तो इसको ब्राह्मन एरा बोलते है next which indicators belong to the पुरानाज पुरानाज में इन में से कौन से indicators mentioned है तो यहां पर सर्ग प्रतिसर्ग वंश मनवंतर और वंश अनुरीत यह सब चीजें mentioned है पुरान में during the early Rig Vedic period what is considered as important valuable asset तो काव को एक valuable asset माना गया है in early Rig Vedic period to which order of Buddhist sect in Tibet does कर्म अपा लामा बिलॉंग कर्म अपा लामा कौन से बुद्धिस sect को बिलॉंग करते थे तो इसका नाम है काग्यू या कंग यूपा which of the following concepts did Gautam Buddha believe in किन चीजों में बिलीव करते थे तो सारे top three जो है कर्म निर्वान, transformation of the soul यह सब में बिलीव करते थे Gautam Buddha फिर बात करते हैं which of the following is the core belief in Buddhism according to Gautam Buddha तो यह attaining निर्वान में बिलीव क्या करते थे भूमी स्पर्ष मुद्धा of Buddha from Sarnath belongs to which period यहां पर आप देख रहे हैं भूमी स्पर्ष मुद्धा यह देखे बुद्धा है और बुद्धा यह देखे भूमी को स्पर्ष कर रहे हैं ठीक है तो यह भूमी स्पर्ष मुद्धा तो यह पर बुद्धा from Sarnath belongs to which period तो यह आपका in the गुद्धा period ठीक है नेक्स्ट बात करते हैं हमनो वेर इस अशोक राम मत लोकेटेड तो अशोक राम मत कहां पर लोकेटेड है तो यह बुद्धिजम से रिलेटेड है फिर बात करते हैं तो बुद्धिजम ले दे फाउंडेशन फॉर इन दिस कंट्री ठीक है तो इसका क्या जवाब होगा तो बुद्धिजम ने इन कंट्री में आपका आइडल वर्षिप स्टार्ट किया आइडल वर्षिप बुद्धिजम के वज़े से चालू हुआ ठीक है बेसिकली महायान बुद्धिजम के वज़े से आपका आइडल वर्षिप स्टार्ट होता है तो बुद्धिजम के वज़े से हमारे देश में आइडल वर्षिप चालू हुआ आइडल वर्षिप बुद्धिजम से चालू होता है ठीक है बेसिकली हमने देखा कि इसके बाद देखा हमने कि ज इसके दोरह चौरी यह आपका कुशान पीरिड में स्टार्ट होता है फिर बात करा दूरिंग हूज रेन मगत पावर ओवर दे मालवा रीजन एक्सपैंडेड मालवा रीजन तक आपका शेशुनाग के दोरह मालवा को कैप्चर किया गया था विच इंस्क्रिप्शन प्रोवाइड आर्काईवल एविडेन्स मेंचिनिंग महा पदमानंग तो महा पदमानंग के बारे में हमें हाती गुमफा इंस्क्रिप्शन ऑफ कारवेल से मालुम चलता है इसके लावा ऑन दे बैंक्स ऑफ विच रिवर कालपी टाउन आपका यमु प्रोवाइनिस्तान के आसपास वाले रीजन में आया था तो काफी soldiers को उसने मार दिया था और अलेक्सांडर के लड़ने के लिए जो उस एरिया की महिलाये हैं उन्होंने आर्म्स बिखप कर लिये थे तो वुमेन ओफ मासा गेटी मासा गेटी या कैसे प्रोणस करते हैं प कौन है तो यह पिछले अगले कोश्चन में देखेंगे तो यह चंद्रकॉप्त मौर्या आइच आपका संट्रकॉटस अब संट्रकॉटस की मीटिंग अलेक्जंडर से हुई थी यह कौन से हिस्टोरियन ने बताया तो यह आपका जस्टिन नाम के इस्टोरियन उन्होंने फिर बात करते हैं where have the remains of Patliputra city been found remains of Patliputra city उनका एक palace मिलता है कहां पे कुम्रहार में इसके अलावा बुलंदी बाग में भी मिलता है तो बुलंदी बाग किया it is also ancient place of Patliputra फिर बात करते है who was the first to conquer Malwa Gujarat और Maharashtra Malwa Gujarat और Maharashtra किसने capture किया तो यह capture किया था चंद्रगुप्त मौरिया ने ठीक है Malwa Gujarat और Maharashtra which inscription attests to Gujarat's inclusion in the empire of Chandragupta मौरिया तो जुनागड रौक inscription में mentioned है कि बही चंद्रगुप्त मौरिया के जो पूरे empire में Gujarat भी शामिल था ऐसा जुनागड रौक inscription में लिखा है क्योंकि चंद्रगुप्त मौरिया के बारे में बताया हुआ है इस नेक्स्ट बात करते है on what threefold basis did Ashoka established Rajdharma तो tolerance, generosity और compassion के basis पे Ashoka ने Rajdharma established करते है who built India's first hospital and medicine garden तो यह है Ashoka very easy next in which text is the third Buddhist council during the reign of Ashoka mentioned यह आपका तीफवन्ष और महावन्ष हो गया what are the title of the officers of Maurya rule यह हो गया Rajuk in which language was the earliest stone inscription written तो earliest stone inscription प्राकृत में लिखा हुआ था the Brahmi script was the first used with letters engraved on what तो यह आपका stone plates हो गया next from which location was the pre Ashokan Brahmi script been discovered यह Anuradhapura in which script are the only two inscription of Ashoka's religious writings found तो खरोस्टी script में Ashoka के religious writings लिखे हुए है इसके लाब which foreign countries did the rulers of Maurya dynasty establish relation with तो Syria and Egypt हमें पता है यह 13 तो आपका जो rock inscription था major rock inscription वहाँ से हमें यह बात पता चलती है who was the author of Indica which mentions that there was no slavery in ancient India तो Megastanese ने Indica लिखी है according to Megastanese Indica what was notably absent in ancient India हमें पता है slavery नहीं थी Megastanese बोल गया है Indica में कोई भी slavery नहीं थी India में where is the division of Mauryan society into seven classes specifically mentioned obviously यह भी आपका Indica यह है next बात करेंगे what does Indica provide a detailed account of regarding the Mauryan period तो Mauryan period का आपका cities और administration के बारे में बताया हुआ है in Indica किस तरहिए से administer किया करते थे according to Manosmithi what is prohibited remarriage prohibited है next where is Sudarshan Lake located आपका obviously Gujarat में है who built Sudarshan Lake ये भी हमें पता चलता है जुनागर ट्रॉक इंस्क्रिप्शन से कि Emperor चंदरगुपता मौरिया ने बनाया था Sudarshan Lake फिर आगे आते हैं by whose order was governor पुष्यगुपता वैश्य appointed in Girnaar तो पुष्यगुपता वैश्य को चंदरगुपता मौरिया ने बोला था कि जाइए Sudarshan Lake बनाये तो पुष्यगुपता ने Sudarshan Lake बनाया फिर क्या हुआ Sudarshan Lake टूट टूट फूट गया तो उसको who had the lake spending by getting it reconstructed दुबारा reconstruct किया गया इसको तो किसके दोरा किया गया यह किया गया महामात्य तुषप तुषप यह आपके अशोगा के अंदर यह वर्क करते थे महामात्य तुषप क्या पनाउस करेंगे इसको तुषप तुषप जो भी है तो इन्होंने किया था reconstruct next बात करते हैं हम लोग which two dts are mentioned in the coin of Agathocles यह देखिए Agathocles के coins है इसमें दो दो dts हैं यह कौन है तो यह basically संकर्शन और वासुदेव है वासुदेव कृष्ण और संकर्शन ठीक है संकर्शन उनके पुत्र हैं बेटे हैं from which inscription is the earliest specimen of poetry form poetry कहां पे किस inscription में poetry form format में inscription लिखा हुआ है यह रूद्र दमन का जो दूनागर रॉफ इंस्क्रिप्शन है वहां पे poetry style में लिखा हुआ है who got the Sudarshan Lake renovated without any forced labor तो renovated किस ने किया था तो अशोका ने किया था when was Vikram Samvat started Vikram Samvat start होता है आपका 57 BC में और 78 AD में आपका शकाएरा चालू होता है Vikram Samvat was started in the name of which king तो Vikram Aditya which dynasty issued the largest number of coins in North India and Northwest India तो यह तो हमें पता है copper coins, copper coins सबसे ज़्यादा introduce करने वाले कौन थे तो भई यह करने वाले थे आपके कुशान next बात करते हैं which type of coins did कुशान regularly use तो भई यह basically gold coins काफि इस्तमाल किया करते थे और largest copper coins आपके कुशान period कहीं मिलते हैं which inscription of Kanishka mentions Kaushambi, Patliputra and Champa यह है आपका Rabatak inscription Rabatak inscription में आपका Kanishka का inscription है जिसमें Kaushambi, Patliputra and Champa के बारे में बताया गया है फिर which dynasty was the most influential kingdom in South India after the Mauryas Mauryas के बाद सबसे ज़्यादा influential kingdom of South India कौन होता है तो यह होते हैं आपके सत्वाहना rulers पामियान इन अगवानिस्तान was famous for which statue तो वहाँ पे बेसिकली आपका एक भूमी सपर्ष मुद्रा का of Buddha statue present है फिर कुछ और आसान कोशन देखेंगे प्रयाग प्रशस्ती क्या जो inscription है कौन चे रूलर का है हमें पता है समुत्र गुपता विच डाइनस्टी वहाँ ग्रेटली डिस्टर्ब्ट बाई इन्वेशन आफ देखेंगे तो भई ओविसली हमें पता है कि ये किसके टाइम पे इन्वेड किये थे गुपतास मेंली सकंद गुपता नेक्स बात करते हैं तो ये हमने बताया आपको सकंद गुपता वो डिफीटेट दो इन्वेशन आफ इंडिया ये भी आपका इसकंद गुपता नेक्स बात करते हैं विच दो स्मॉलेस रथ टेंपल महावली पुरम में आपका रथ टेंपल है कहीं सारे रथ हैं उन सब रथ में सबसे छोटा रथ कौन सा है तो द्रापदी रथ सबसे छोटा है वेर इस सोनागिरी लोकेटेट सोनागिरी है कि आपके मन में सवाल उठेगा वो आगे कोशन से डिसकस करेंगे तो सोनागिरी बेसिकली आपका 60 km गौलियर से 60 km दूरी पर आपका सोनागिरी तो देखिए सोनागेरी आपका कौन से district में located है तो obviously गौलियर के पास तो हमने देखा located है लेकिन कौन से district में located है तो दातिया district which is the main religious significance of सोनागेरी basically एक जैन pilgrimage still है religious significance है जैन्स का इसमें basically आप कहीं सारे temples हैं तो पूछें कितने temples बने हुएं main temple इसमें से कौन सा है तो temple number 57 number वाला जो temple है वो सोनागेरी का सबसे important temple है फिर बात कर रहे है who looked after the work of garden administration चोला रूलर्स्क में तो यहाँ पे अपने पढ़ाओ का total variant जो होता है garden administration लेखता है which is the famous bronze statue that is a specimen of चोला आठ तो चोला के time पे आपका नटराज का statue famous हुआ था नटराज का statue चोला पीरेट का है फिर what was the चोला डाइनस्टी famous for वह किसके लिए famous था तो इट वाज फेमस फॉर agriculture reforms, naval power, architectural marvels तो ओविसली naval power इसका answer होना चाहिए when did rulers of चोला डाइनस्टी declare their successor तो समें पता है चोला जो राजा है आपका मरने से पहले अपना उत्तरादी कारी चूज कर देते थे तो during their reign हो जाएगा option number C चलिए आजाते हैं अगले सवाल पर अगला सवाल क्या है तो चोला रूलर विच चोला रूलर डोनेटे लिए लडगोलन क्रिएटगर प्रिंजा टीज फेंचला इसे म कना से जिया । चोला गंगम क्सिंना मनाया था राजंदर चोला पालद पाल सृ Lenkka किसने कौंकर किया था विच राज राज Ond attend the North को फीक है and married his daughter to a sinhala एक प्रिंस है उंचके साथ अपनी बेटी की चाधिगरा दीती in which inscription it is mentioned that women were given high positions in administration तो ये कौन से inscription में ये बात mentioned है ठीक है तो ये बात mentioned है ये बात mentioned है आपके eyehole inscription में कि भई महिलाओं को high position मिलता था administration में next which ruler's inscription mentioned that women were given high position in administration तो eyehole inscription किसके time का था? पुलकेशिन 2nd के time का था? तो ये पता चल गया हमें, पुलकेशिन 2nd के time में महिलाओं को high positions मिलते थे और ये जो eyehole inscription किस ने लिखा? तो पुलकेशिन 2nd के quote में ही आपके एक poet थे जिनका नाम था रवी किरती उन्होंने eyehole inscription लिखा है इसके बाद from which site have close trade relation between India and Rome of early centuries in the common era been reported मतलब आपका around मतलब जब AD आपका start होता है उसे common era बोलते हैं तो उस period जब start हुआ था? कुछ centuries starting कुछ centuries में हम देखेंगे कि India और Rome के relation काफी अच्छे थे पता कैसे चलेगा क्योंकि एक आपका site है जिसका नामे अरिका मेडू अरिका मेडू में हमें evidence मिला है of Roman influence ठीक है जैसे की आपका Roman coins, pottery, Roman settlements तो इसका answer हो जाएगा D ठीक है what evidence of Roman influence has been found at अरिका मेडू आगे अगर बढ़ेंगे तो how is Shiva depicted in दक्षिन्द मूर्ती statue ये है शिवजी का दक्षिन्द मूर्ती statue इसमें शिवजी को teaching pose में डिखाया गया है what is Kural in Tamil text Tamil text में Kural को लगू वेद भी बोलते हैं ये भी मालूम है हमें आगे बढ़ेंगे who is the author of Tamil Ramayan और Ram of Taram तो Tamil Ramayan किसने लिका है तो कंबन Ramayan बोलते हैं इसको next बात करते हैं between which two kingdoms did the famous battle of Takkulam take place ये तो आसान question है और बहुत important भी है तो ये जो battle of Takkulam हमें पता है चोलाज और राश्टकूटाज के बीच में हुआ था ठीक है परंतकावान आपके चोला थे उनका काफी power चला गया था इस battle के बाद who defeated चोला आर्मी badly in the battle of Takkulam तो क्रिशना 3 और परंतकावान की लड़ाई होई थी इसमें next बात करते हैं what did राश्टकूटा किंडम क्रिशना 3 capture after winning the battle of Takkulam तो जो area capture कर लिया था क्रिशना 3 जो की राश्टकूटा किंग थे चोला किंग से इन्होंने तोंड़ा ही मंडलम capture कर दिया था ठीक है यह आपका Tamil Nadu का portion है और यहां पर चोला रूल करते थे who finally brought an end to the चोला एंपायर चोला एंपायर को finally finished कि इसने किया था ठीक है चोला एंपायर काफी देव तक ता समय तक रूल करता था इसको finish करने का काम करते है मलिक काफूर मलिक काफूर करता है आपका यह अलाउद बिन थिल जी का जेनरल हुआ करता था जिसने चोला एंपायर को finish किया तो पांडिया जो डाइनेस्टी थी बेसिकली साउट तमिलनाडू का रीजन जो पांडिया डाइनस्टी वह आपका 6th century to 1345 AD तक रूल किया इन्ह तो आपके मार तुआ लिन एक थे चाइनिस टैवलर जो चोला किंडम के बारे में बताते हैं तो यह कोरकई ऑन दे बैंक्स ऑफ तमिरा परनी रिवर आपका कोरकई कोरकई सिचुएटेड है तो पर्ड और फिशस के लिए कोरकई काफी जादा फेमस था ओन दे बैंक्स ऑफ तमीरा परनी रिवर लक्षमन समवत किस ने साट किया तो लक्षमन समवत आपके सेन डाइनिस्टी के लक्षमन सेन ने अपने नाम पर यह चालू गर दिया था लक्षमन समवत तो हेम चंद्र जो है जैन स्कॉलर है किनके कोर्ट में थे ठीक है तो कुमार पाल के कोर्ट में थे हेम चंद्र वेर वाज अमोग वर्ष रास्टकुटा बॉंड तो अमोग वर्ष रास्टकुटा का जन्म हुआ था आपका military लडाई करते समय इनका जन्म हुआ था military cantonment में वेर वाज पुनरा वर्धन भुक्ती लोकेटड पुनरा वरधन भुक्ती आपका Northern Bengal वाले region को बोलते हैं पुंद्रा वरधन बुक्ती नेक्स्ट, what was the name of बुंदेलकंड, बुंदेलकंड को पुराने जमाने में जेज़का बुक्ती बोलते थे how many waves, तरंगs, are there in कलहनाज राजतरंगी, तो कलहना का राजतरंगी ये किताब है, जितमें इन्होंने कश्मीर के बार में बताया गिया है, कश्मीर का political history डिस्क्राइब किया है, तो ये आपके अलग-अलग chapters को ये लोग तरंग बोलते हैं, तो तरंगs कितने chapters थे आपके कलहनाज के राजतरंगी में, तो आठ chapters थे total, next बात करेंगे वरा मिहीर ने एक बुक लिखी थी, पंच सिद्धानती का astrology पर ये एक fact है, याद करिए, अब question की बात करें, ratio of gold to silver coins, दो आपके शका ruler rule करते थे जब, उस समें gold to silver का क्या ratio हुआ करता था, तो इसका जवाब है 1 is to 35, next बात करेंगे, बोरोबुदूर क्या है, ये basically पहले बुद्धिश तूप था, the sculpture art of बोरोबुदूर is recognized as a standard example of Indo-Javanese art, next बात करते है, who is associated with Kakatiya dynasty as a female higher, female ruler, तो female ruler कौन थी Kakatiya dynasty की, हमें पता है Roodrauma Devi थी, who was the poet associated with jainism and known as Tilak Manjari, तिलक Manjari किसको बोला जाता है, किस आपके poet को बोला जाता है, तो तिलक Manjari बोला जाता है, आपका धनपाल को, धनपाल को तिलक Manjari बोला जाता है, jainism में, ठीक है In which year is the Prabhudda Chintamani composed, तो ये आपका 1304 में composed किया हुआ था, Prabhudda Prabhudda Chintamani, क्या है Prabhudda Chintamani तो Prabhudda Chintamani obviously किताब है जो लिखा गया था, भाई Meru Tunga, Prabhudda Chintamani is an important text, of which literature तो जैन literature का text, Prabhudda Chintamani जो कि Meru Tunga ने लिखा था 1304 AD में, ये पूरी कहानी हमको समझ में आ गई इससे, ठीक है In which language was the book, Periplus of the Aetherianiancy written, तो ये कौन से language में लिखा था, Koine Greek What is the Latin name of the book तो इसी बुक का Latin name क्या है Latin name है Periplus Maris Erythire ठीक है, तब देखे Which Egyptian port is mentioned in the Periplus of the Aetheriancy, ये तो किताब है Periplus of the Aetheriancy इसमें कौन से Roman Egyptian port की बाद mentioned है, तो इसका नाम है Perinies, the Periplus of the Aetheriancy describes navigation and trading opportunities, with which regions, तो ये तो आसान है Africa, Sindh and India Next बात करते है, जौनपूर stone inscription कौन से ruler से related है, तो ये ईश्वर वर्मन इश्वर वर्मन कौन से dynasty से belong करते थे, तो ये गुर्जर प्रतिहार dynasty से belong करते थे और इनी के ऊपर आपका जौनपूर stone inscription है अगला सवाल उठता है कि जो जौनपूर stone inscription है, ये कौन से century को belong करता था, तो ये आपका basically 10th century को belong करता था, which of the following inscription is associated with the reign of इश्वर वर्मन, तो ये है आपका जौनपूर stone inscription, तो इश्वर वर्मन हमें पता है, आपके कौन से dynasties से, गुर्जर प्रतिहार dynasties से थे, ये हम लोग को पता चला, और 10th century में ये लिखा गया, और की कह, आगे बढ़ेंगे इन विच historical period दस देव बरनक inscription देव बरनक inscription कौन से period में आपका लिखा गया, तो देव बरनक inscription गुपता period में आपका लिखा जाता है, next, which of the following is a valuable source of historical information on the गुपता region, sorry, गुपता region हाँ, ये है आपका देव बरनक inscription जैसा के हम जानते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं, गुपता period is known, for which of the following achievements, तो basically काफी ज़ादा development हुआ था, literature, science गुपता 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 तो यह आपका 6th to 7th century AD हो जाएगा ठीक है फिर देखिए बात होती है गया कॉपर प्लेट इंस्क्रिप्शन किसके बारे में लिखा है तो समुद्र गुपता के बारे में लिखा हुआ है तो वापी बेसिकली क्या होता था एक stepped well और water harvesting structure होता था तो यह पता चल गया आपका इस question का answer वापी क्या होता था और कौन से region में बनाया जाता था जहां थोड़ा सा सूखा दादा पड़ता था में राजस्तान और गुजरात वाले region में आपके early medieval period में वापी का construction स्टार्ट होता है फिर बात करते हैं during which historical period did the construction of वापी बिकें more widespread in राजस्तान और गुजरात तो यह early medieval period इसका जवाब हो गया तो देकि अब बात करते हैं battle of polilur तो दो battle of polilur है ठीक है पहला battle of polilur जो लड़ा गया था वो आपका कब लड़ा गया था पहला सवाल तो यह है तो वो लड़ा गया था 7th century AD में which चालुक्य ruler was involved in the battle of polilur तो इसमें एक तो आपके चालुक्य ruler थे कौन? Pulkेशिन 2nd चालुक्य के लड़ाई किसके साथ थी? पल्लवाज के साथ ही mainly तो which पल्लवा ruler fought against the चालुक्या in the battle of polilur इसका जवाब है आपका महेंदर वर्मन महेंदर वर्मन पस्ट who emerged victorious in the battle of polilur तो इसमें आपके तो चालुक्या अंडर पुलकेशिन 2nd लड़ाई जीत जाते हैं तो battle of polilur लड़ा गप गया दूसरा battle of polilur पहला तो आपका चालुक्याज और पल्लवाज के बीच में लड़ाई हुई दूसरा जो battle of polilur है यह आपका September 10 1780 को लड़ा गया किसके बीच में लड़ा गया? लड़ा था यह अपका battle of polilur कौन जीता था इसमें? तो इसमें टीपू सुल्तान जीत गया था? जीतने के बाद इसने एक photo बनवाइ थी जो आपके समने और take nosso photo बनवाई थी आपके तीपू सुल्तान में जीद की खुशी में इक है? according to the information provided where was the battle of polylure featured, तो ये आपका polylure कहां पे है, at the centerpiece of an auction at Sotheby, ये तोड़ा question गलतरी के से form हो गया, ये जो आपकी painting है, जो battle of polylure वाली painting है, कहां रखा हुआ है, ये आपका Sotheby के में रखा हुआ है, यहां पे एक museum है, इसका centerpiece में ये painting रखा हुआ है, सोथby में, ठीक है, तो इसी question के साथ, हम लोग आज का जो MCQs का session समाप्स करते हैं, I hope इसमें बहुत सारी नहीं बाते, जो हमने पहले नहीं पड़ी थी, वो आपको जानने को मिली, और बहुत सारी पुरानी बाते जो आप अल्रीटी जानते हैं, उसका एक revision हो पाया, आपका ये 350 question का set है, जो आपके exam point of view से काफी जादा important है, और इतके बहुत सारे portion हम लोग तियोरी में cover नहीं कर पायते हैं, जो हमने इस MCQs में cover कर लिया, तो इसी के साथ ही हम लोग ancient India का समापन है, इस particular session के साथ कर देते हैं, ठीक है, ancient India पूरा कतम हो गया है, इसके सारे videos आप अपना 1.5x पर देखिए, 2x पर देखिए, मैं तो पहरा हूँ, 1x पर मत देखिए, 1x पर दोदो गंटे के गर lecture है, एक गंटा का lecture है, उसको अगर आप 2x पर देखेंगे, और दो बार देख लेंगे, वो ज़्यादा फायदे मन्द है, दो या तीन बार 2x पर चला के देख लिए यह चीज़ें आपको याद हो जाएंगी, ठीक है, तो इस तरीके से आप प्रिपरेशन करें, यह एक तरीके से आपका लेक्चर सीरीज है, आपका एंचेंट इंडिया का, आपका प्लेलिस्ट है, हिस्टी का प्लेलिस्ट, उसमें एंचेंट इंडिया के लगबग लगबग पूरा 100% तो कवरेज की गैरेंटी कोई नहीं दे सकता, लेकिन करीबर 90% तो सारी चीज़े मैंने कवर करने की कोशिश करी है, इन लेक्चर्स एंड इन एम्जी क्यूस, इससे आपके तयारी को काफी फाइदा जरूर मिलेगा, तो रिवाइस करते रहिए, और हम लोग मिलते हैं, हमारे अगले सेशन में